बिहार का मिथलक छेत्र मधुबनी पेंटिंग की वज़ा से पूरी दुनिया में जाना जाता है। हमारी ये कहानी इसी छेत्र के रहने वाले कुष्ण कुमार के परिवार की है। जो पीडियों से मधुबनी पेंटिंग बनाने की वज़ा से विख्या थे। इस परिवार की अगली कड़ी है श्वेता, जो छोटी उम्र से ही इतनी भड़िया पेंटिंग्स बनाती थी, कि लोग दूर दूर से उसकी पेंटिंग खरीद ने आते हैं। और फिर एक दिन अचानक श्वेता ने पेंटिंग्स बनानी बंद करते हैं। और उसी ने अपने पिताजी से कहा, जो लोग हमारी पेंटिंग्स खरीद कर आगी बेचते हैं, वो लोग तो अमीर होते जा रहे हैं, और हम वहीं के वहीं। तो क्यों ना हम भी हमारी पेंटिंग्स खुदी बेच लिया करें। बेटी, ये सब बेचने के लिए कम्पूटर, इंग्लिस और दुनिया की समझ चाहिए। है ये सब तुम्हारे पास। उस वक्त तो श्वेता के पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। पर फिर भी श्वेता ने हिम्मत नहीं है। फिर एक दिन श्वेता ने BSDM का विज्यापन टीवी लेगे। बिहार के युवाँ के लिए बिहार सरकार ने एक अनुठागार करम शुरू किया है। जिसका नाम है कुशल युवा प्रोग्रम। श्वेता अगले ही दिन BSDM के सेंटर गई जहां सबसे पहले उसने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया और फिर वहां से तीन महीने का के वाईटी का प्रोग्र से। और आज उसी कोर्स के वज़ा से श्वेता अपनी और अपने पूरे परिवार की पेंटिंग्स को दुनिया भर में बिरिच पा रही है। अपनी इस काम्याभी के लिए श्वेता बीस्ट्रेशन की बहुत आभारी है। थांक यू बीस्ट्रेशन आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कुशल युवा संब्रिद्ध युवा सपना आपका संकल हमारा। बिहार कॉशल विकास मेश श्रम संसाधन विभाग बिहार सरकार।